Welcome to Study Watch. Meadow surprises, चारागाह की आश्चर्यचकित कर देने वाली चीज़ें। मडो का मतलब जैसा हम जानते हैं चारागाह, ठीक, चारागाह उसे कहते हैं जहाँ पर जानवर चरने आते हैं। सरप्राइजेस का मतलब है ऐसी चीज़ें जिसे देख करके हमें आश्चर्य होता है, अद्भुत चीज़ें या फिर आश्चर्यचकित कर देने वाली चीज़ें। ये पोएम एनसीईआरटी के क्लास सेवन की इंग्लिश की बुक हनी कॉम का ये यूनिट एट की पोएम है। इस यूनिट में जो स्टोरी है उसकी वीडियो बना दी गई है, उसे आप देख सकते हैं। ठीक, इस पोएम में पोएट चारागाह में छिपी आश्चर्य भरी बातें हैं उसके बारे में बताता है। वो कहता है कि अगर आप ध्यानपूर्वक जाएंगे मडो में, चारागाह में जाएंगे तो वहाँ आपको बहुत ही नरम मखमली घास मिल जाएगी, वहाँ पर आपको फूल मिलेंगे, वहाँ पर आपको तितलियाँ मिलेंगी जो फूलों का रस चूसती हुई रहेंगी, और फुदकता दौड़ता भागता आपको खरगोश मिल जाएगा, और डेंडिलियन जैसे फूल भी आपको वहाँ पर मिल जाएंगे जिनके फूल बहुत सुंदर होते हैं। तो इस तरह से अगर आप जाएंगे बहुत ही ध्यानपूर्वक, अगर आपकी आंखें और आपके कान खुले हुए तो बहुत सारी सरप्राइज़ भरी चीज़ें आपको मडो में मिलेगी। ठीक है, तो चलिए देखते हैं लाइन बाय लाइन इसमें पोएम को। ठीक, walk across a green field, एक हरे मैदान में घूमिए। वॉक का मतलब क्या है? घूमना। अक्रॉस अ ग्रीन फील्ड, एक हरे मैदान में, पूरे एक हरे मैदान में घूमिए। वो क्या हो सकता है, कौन सा मैदान? अ पार्क और even under a clump of trees, park में या फिर यहाँ तक कि जो पेड़ों का झुरमुट होता है उसमें। क्लम्प ऑफ ट्रीज़ का मतलब क्या है? पेड़ों का झुरमुट। एंड और you will notice many wonderful things, आपको ध्यान में आएंगी, आप जानेंगे, आप देखेंगे। नोटिस का मतलब क्या है? आप ध्यान देंगे, आपको नज़र आएगा। मेनी वंडरफुल थिंग्स, बहुत सी आश्चर्यचकित कर देने वाली चीज़ें। वंडरफुल थिंग्स का मतलब क्या है? यहाँ पर जो हम सरप्राइजेस ऊपर बात कर रहे थे वही चीज़, मेनी सरप्राइजेस, अगर हम चाहें तो इसको कह सकते हैं मेनी सरप्राइजेस। ठीक, you will notice many surprises, आप बहुत सारी अद्भुत चीज़ें नोटिस करेंगे। ठीक, what are some of the surprises a meadow has for someone with a keen eye and a sharp ear. तो कहते हैं what are the some of the surprises, वो कौन कौन सी वंडरफुल चीज़ें हैं, वो कौन सी आश्चर्यचकित कर देने वाली चीज़ें हैं अ मडो हैज़, जो एक चारागाह में होती हैं। एक चारागाह में कौन सी आश्चर्यचकित कर देने वाली चीज़ें होती हैं। For someone with a keen eye and a sharp ear, जिसका तेज़ कान है और जिसकी बहुत ही तेज़ आँख है उसके लिए। ठीक, उसके लिए जिसकी आँख तेज़ है, जो देखता बहुत अच्छे से है और शार्प ईयर है, जो सुनता बहुत अच्छा है, तो उसके लिए कौन कौन से सरप्राइजेस मडो के पास हैं उसके बारे में ये पोएम है, उसको देखते हैं। चलिए आगे देखते हैं। Meadows have surprises, you can find them if you look, walk softly through the velvet grass and listen by the brook. Meadow has surprises, चारागाह में आश्चर्यचकित चीज़ें छिपी हुई रहती हैं, चारागाह में बहुत सी आश्चर्यचकित करने वाली चीज़ें होती हैं।
You can find them if you look, अगर तुम इसे ध्यान से देखो, if you notice, यहाँ पर लुक का मतलब क्या है, नोटिस, अगर आप ध्यान से देखो, you can find them, तुम उसे ढूंढ सकते हो। अगर तुम उन्हें ध्यान से देखोगे तो तुम्हें बहुत सारी जो वंडरफुल चीज़ें हैं वो आपको मिल जाएंगी। Walk softly through the velvet grass and listen by the brook. Walk softly, धीरे धीरे चलो। सॉफ्टली का मतलब यहाँ पर क्या है, धीरे धीरे। वॉक का मतलब चलो। थ्रू the velvet grass, मखमली घास पर, मखमली घास पर धीरे धीरे चलो। एंड और लिसन बाय the Brook, और जो ब्रूक है, जो जल की पतली धारा है, जो जल की धारा है उसको सुनो। लिसन का मतलब क्या है, सुनो। ब्रूक का मतलब जल की पतली धारा, ठीक। जैसे यहाँ पर आप इस तस्वीर में देख सकते हैं, ये देखिए, ये जिस तरह से ये नदी हल्की छोटी नदी जा रही है उसी को बोलते हैं ब्रूक। तो इसके जो पानी के चलने की आवाज़ है उसको भी आप सुन करके प्रकृति के आनंद का आनंद ले सकते हैं, प्रकृति की सुंदरता का आनंद ले सकते हैं, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। You may see a butterfly rest upon a buttercup and unfold its drinking straws to sip the nectar up. क्या कहते हैं, you may see a butterfly, आपको हो सकता है कोई तितली मिले, कोई बटरफ्लाई मिले, rest upon a buttercup, जो बटरकप के फूल पर आराम कर रही हो या फिर बैठी हो, जो बटरकप के फूल पर बैठी हो, हो सकता है आपको ऐसी तितली मिले। And unfolding its drinking straws, और अपने पीने वाले स्ट्रॉ को और अपने पीने वाले पाइप्स को वो निकाले। अनफोल्ड का मतलब यहाँ पर क्या है, निकाले। To sip the nectar up, nectar को, पराग को पीने के लिए। सिप का मतलब यहाँ पर क्या है, ड्रिंक, ठीक, जैसा हम जानते चुस्की लेकर पीने को सिप कहते हैं। ड्रिंक का मतलब होता है पीना और स्वेलो का मतलब होता है निगल जाना, ठीक। तो इस तरह से हो सकता है कि आपको मिले वहाँ पर एक बटरफ्लाई जो बटरकप के फूल पर बैठी हो, जो अपना स्ट्रॉ निकाले और उसके पराग को पीती हो, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। You may scare a rabbit who is sitting very still, though at first you may not see him when he hopes you will. You may scare a rabbit, हो सकता है आप किसी रैबिट को, किसी खरगोश को डरा दें। स्केयर का मतलब क्या है यहाँ पर, डराना, ठीक है, भयभीत करना। आप हो सकता है किसी रैबिट को डरा दें। Who is sitting very still, जो बहुत ही शांत बैठा हो। सिटिंग वेरी स्टिल का मतलब है जो बहुत शांत बैठा हो। स्टिल का मतलब कई होता है, एक स्टिल का मतलब होता है शांत, एक स्टिल का मतलब होता है अभी तक, ठीक। तो जो बहुत ही शांत बैठा हो, दो यद्यपि at first you may not see him, हो सकता है कि आप इसे पहली बार में ना देखें। When he hops you will, और आप इसे देखें जब ये फुदके तो, ठीक। जैसे ये चुपचाप बैठा हुआ है और हो सकता है शुरू में आप इसको ना देखें, ये दुपक कर बैठा हुआ है, और जब ये फुदकता है, अचानक कूदता है, तब आप इसे देख पाएंगे, ठीक। तो ये भी आपके लिए एक सरप्राइज़ की ही बात होगी कि कोई जानवर जैसे खरगोश दुबका बैठा हुआ है, वो अभी आपने नहीं देखा है और अचानक वो अपने छिपने वाली जगह से कूद कर भागता है तो आप भी घबरा जाते हैं और वो घबरा करके तो भागता ही है। तो यही सुंदरता है मडो की, यही सरप्राइज़ है मडो की, यही चारागाह का आश्चर्य है। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। A dandelion whose fuzzy head was golden days ago has turned to airy parachutes that flutter when you blow. A dandelion whose fuzzy head, एक डेंडिलियन, डेंडिलियन एक जंगली पौधा होता है, ठीक, हुज फजी हेड जिसका अभी जो सिर है यानी जो जिसका तना है उसका ये, ये कैसा है अभी, ये बहुत रुआदार है, इसमें बहुत ज़्यादा फर जैसे लगे हुए हैं। वॉज गोल्डन डेज अगो, ये कुछ दिन पहले ये बिल्कुल सुनहले रंग का था। जो ये डेंडिलियन का पौधा है ये कुछ दिन पहले सुनहले रंग का था, गोल्डन कलर का था। Has turn to airy parachute, अब ये पैराशूट्स में बदल जाता है, ठीक। एरी पैराशूट्स का मतलब हवा में उड़ने वाले पैराशूट्स में बदल जाता है। That flutter when you blow, when you blow जब आप फूंक मारते हैं तब ये फड़फड़ाता हुआ बिल्कुल हवाई पैराशूट में बदल जाता है, ठीक। When you blow का मतलब क्या है, फूंक मारता है। जैसे ये पौधा है, ठीक, और इस पर फूंक मारते हैं तो ये छोटे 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 इसके जो रुए होते हैं वो चारों तरफ फैलने लगते हैं। उसी की बात यहाँ पर कही गई है कि डेंडेलियन का हेड था जो उसका पौधे का फूल जैसा था वो कुछ दिन पहले गोल्डन था, अब ये आपकी फूंक मारने से जब आप इसे फूंक मारेंगे तो ये फड़फड़ाता हुआ हवा में हवाई पैराशूट जैसा नज़र आने लगेगा, ठीक। चलिए आगे देख। Explore the meadow houses, the burrows in the ground, a nest beneath tall grasses, the ants amazing mound. कह रहा है कि एक्सप्लोर, खोजिए, ढूंढिए। एक्सप्लोर का मतलब क्या होता है, जब कोई चीज़ बहुत इंटरेस्ट से ढूंढी जाती है उसको बोलते हैं एक्सप्लोर, ठीक। घूम घूम करके ढूंढने को क्या कहते हैं, एक्सप्लोर। तो एक्सप्लोर मडो हाउसेज, जो मडो की जो चारागाह के घर हैं उसे ढूंढिए। The burrows in the ground, जो ज़मीन में बने बिल है। ब्यूरोज़ का मतलब क्या है, जहाँ पर खरगोश और दूसरे जानवर रहते हैं, ब्यूरोज़ उसे बोलते हैं बिल। तो उनके जो घर बने हुए हैं, यानी यहाँ पर जो घर हैं किसके हैं, वो वो जानवरों के घर हैं, वो कीड़े मकोड़ों के घर हैं, उसे आप ढूंढिए। A nest beneath the tall grass, लंबी लंबी घासों के नीचे जो घोंसले बने हैं उन्हें ढूंढिए। बीनीथ का मतलब क्या होता है, बिलो, नीचे, जो बड़ी लंबी लंबी घासें हैं उसके नीचे जो घोंसले बने हैं उन्हें ढूंढिए। द एंट्स अमेजिंग माउंट, और जो बहुत ही जो इंटरेस्टिंग, बहुत ही अमेजिंग जो चींटियों के माउंड है, जो चींटियों के टीले हैं उसे भी ढूंढिए। तो हमने देखा एक्सप्लोर करने के लिए कहा जा रहा है इसमें जो मडो में चारागाह में बने घर हैं, कौन-कौन से घर बने हैं, वो पीरोज़ हैं जो ज़मीन में हैं, नेस्ट हैं जो लंबी घासों के नीचे हैं, और जो चींटी के टीले हैं, शानदार टीले हैं, वो सारे घर हैं मडो में जो बनते हैं, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। Oh, meadows have surprises and many things to tell. You may discover these yourself if you look and listen well.
तो यहाँ पर पोएट फिलिप्स कहते हैं कि ओह मडो हैज़ सरप्राइजेस, मडो में बहुत सारी सरप्राइजेस होती हैं, बहुत सारी वंडरफुल थिंग्स होती हैं, बहुत ही आश्चर्यचकित कर देने वाली चीज़ें होती हैं। And many things to tell, और बहुत सी चीज़ें होती हैं बताने के लिए। टेल का मतलब होता है बताना, मेनी थिंग्स का मतलब बहुत सी चीज़ें, बहुत सी चीज़ें बताने के लिए होती हैं। You may discover these yourself, इसे आप खुद से ढूंढ सकते हैं। डिस्कवर का मतलब है फाइंड आउट, आप इसे खुद से ढूंढ सकते हैं। If you look, अगर आप देखते हैं, एंड लिसन वेल, और अच्छे से सुनते हैं। If you look and listen well, अगर आप अच्छे से सुनते हैं और अच्छे से देखते हैं तो आप इन सारी चीज़ों को स्वयं ही ढूंढ लेते हैं। तो इस तरह से जो लुइस फिलिप थे इस कविता, इस पोएम के लेखक, तो बताते हैं कि जो प्रकृति है हमारी, जहाँ जैसे मान लीजिए उसका कोई भी एक अंग ले लें, जैसे चारागाह ले लिया, तो वहाँ पर भी बहुत सारी चीज़ें जो हमें आश्चर्यचकित कर सकती हैं अगर हम उसे ध्यान से देखेंगे तो। If you look and listen well का मतलब क्या है? ध्यान से देखना और सुनना, ठीक, इसको हम इस तरह कह सकते हैं। तो इस तरह से ये आपकी ये पोएम ख़त्म होती है यूनिट एट की। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, आप भी किसी को बताना पढ़ाना चाहते हैं तो शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। आपके सब्सक्राइब करने से आपको मिलेगी और अच्छी क्वालिटी की वीडियो और हमें मिलेगा हौसला। Thank you.